गंगा तथा ब्रह्मपुत्र की सहायक नदिया मिलकर भारतियुप महादीप में गंगा ब्रह्मपुत्र बेशिन का निर्माण करती है जो चित्र 8.8 में धर्साया गया है यह बेशिन उपोष्ट में 10 डिगरी उत्तर से 30 डिगरी उत्तर अच्छांस के मत्यर्ष्थित है घाखरा शोन जंबल गंडग कोसी जैसी गंगा की सहायक नदिया एबंप्रम्हपुत्र की सहायक नदिया नवस्कार आइडियो बुक में आपका स्वागत है आइडियो बुक का यह वीडियो क्लास 7 की NCRT जो जियोग्राफी सब्चेट की है यह उसका आठवात है जिसका टाइटल मानव पार्यवरन अन्डोन किरिया है पोश्ण कर्पनती है एवं वो पोश्ण प्रतेस है इसका स जादमात्याएं उपर आइडियो को आफ इसके साथ ही इस आइडियो को आफ स्पोटिफाई जियो सावन एंकर एवं एवं हैटफोन अप्लीकेशन में जाकर सुन सकते हैं जिनका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन दॉक्स में दिया गया है तो चलिए शुरू करते हैं रियन वन्यजीब फोटोग्राफर थे तथा बहुत यात्रा करते थे बहुत चोटी ओम्र में ही रियनुगा की रूजी वन्यजीब एवं वनों में थी जब उसके चाजा ने प्राकरतिक संबंधी पुस्तकों से उसका पैज़्य करवाया दूरस्त भूस्तल एवं वहां रहने व ducab के लोगों को देख सकती हो उसमें कुछ सुस्कर्य дело के से ही कुछ वरफिले प्रद्रजस ईखों कोंगरम न्रम वर्चा वाले बनों से हैं मनुझ से कितने अलग दिखते रिलुका ने कहा, वे देखने में भले ही अलग हो, लेकि उनके भोजन, कपड़ा, एबं मकान, जैसे जीवन की मूल अवसकता हैं हमारे समानी है, श्रिकान चाचा ने कहा, उनकी बच्चे भी सायत तुम्हारी तरह ही खेलते हैं, कभी जगडते हैं, फिर समझोता कर लेते हैं गाते हैं, नाचते हैं, एबं घरेलों कारों में अपनी परिवार की मदद करते हैं वे प्राकृति के करीब रहते हैं, एबं जीवन की सुर्वात में ही प्राकृति की देखभाल करना सीख जाते हैं वे मसली पकड़ना एबं पनों से सामगरी एकत्र करना सेखते हैं अधह 8, 9 एबं 10 में आप विश्व के विभिन प्राकरतिक प्रदेसों के निवासियों के जीवन के वारे में सीखेंगे ओमेजॉन बेशिन में जीवन अमेजॉन बेशिन के विशे में जानने से पहले हम मान चित्र देखते हैं चित्र आर्द समलोतों ध्यान दे कि ओश्वर करवंधी प्रदेस करक रेखा और मकर रेखा के मद्धे इस्तित है भूमद्रे खाके 10 डिगरी उत्तर से 10 डिगरी दच्छिंड के मद्ध के भाग को भूमद्र रेखी प्रदेस कहते हैं अमेजॉन नदी इसी प्रदेस से होकर बहती है ध्यान दे की यह पश्ची में परबतों से निकल कर पूर में अंध महा सागस कैसे पहुँची जिस नदी पर कोई नदी किसे अन्यजल रासे में सामिल है उस नदी का भूहाना कहते हैं अमेजॉन नदी में बहुत सारी सहायक नदी मिलकर अमेजॉन बेशिन का निर्मान करती है यह नदी वेशिन ब्राजिल के भागो, फेरू के कुछ भागो, बोलीविया, एक्वाडोर, कोलंबिया तथा वेनेजुएला के छोटे भाग में अपवाहित होती है क्या आप इस वेशिन में इस्थित, उन देशों के नाम बता सकते हैं, जिनमें भूमत रेखा कुचरती है क्या आप जानते हैं, जब इस्पेन की अन्वेशकों ने इस नदी की खोज की, तब सिर पर सुरच्छा कबज, यानि हेट कियर एवं घास के स्कॉट पहने हुए स्थानी आदिवासियों ने उन पर आक्रमण किये इन आक्रमण कारियों ने उन्हें प्राजिन रोमन संप्राज के अमेजौन नामक महिला जो धाके आक्रमक समू की याद दिला दी, इस प्रगार यहां का नाम एमजौन पढ़ा सब्दा वली, शहायक नदिया यह छोटी नदी होती है, जो मुख नदी में मिलती है मुख नदी अपनी सहायक नदी के साथ जिस्षित से पानी को बहागर ले जाती है, वह उसका वेशिन हत्वा जल संग्रहन शित कहलाता है अमेजौन वेशिन विश्व का सबसे बड़ा नदी वेशिन है जलवाईू जैसा कि आप जानते हैं, अमेजान वेशिन भूमत रेखा के आसपास फैलता है और पूरे वर्ष यहां कर्म एवम नम जलवाई रहती है यहां कमोसन दिन एवम राद तोनु के समय लगवग समान रोप से कर्म एवम आर्द होता है तथा सरीर में चिपचपाहट महसोस होती है इस प्रदेश में लगवग प्रति दिन वर्ष होती है और वह भी बीना किसी पूर्विचे दाबनी के दिन का तापमान उच्च एवम आर्दता अती उच्च होती है रात के समय तापमान कम हो जाता है लेकिन आर्दता वैसे ही बनी रहती है वर्षाबन इन प्रदेशों में अत्यथिक वर्षा के कारण यहां की भूमी पर सगन वन उख जाते हैं जिने आप चित्र आर्द समलों दीन में देख सकते हैं वन इतने सगन होते हैं कि पत्तियों तथा साखाओं से छत्सी बन जाती है जिसके कारण सूर्य का प्रकास धरादल पर नहीं पहुंच पाता यहां की भूमी प्रकास रहेद एबम नमखास बनी रहती है यहां के बल वही बनस्पति बनाब सकती है जिसमें छाया में वढ़ने की छपता हो परजी भी पौधों के रूप में यहां और्किट, एबम, ब्रोमिलाइट पैदा होते हैं वर्सावन में प्राणी जात की प्रचुरता होती है टूकन, गुंजन पंची, रंगीन पंची वाले एबम, भोजन के लिए बड़ी चूचबाले पिभिन प्रकार के पच्ची जो भारत में पाय जाने वाले समान वच्चियों से फिरने होते हैं यहां पाय जाते हैं प्राणीयों में वंदर, इस्थौल, एबम, चीटी खाने वाले टैपीर भी यहां पाय जाते हैं साप एवं सरीर स्रप की बिभिन प्रजातिया भी इन पनों में पाई जाती हैं मगर साप अजगर तथा एनकोंडा एवं बोगा कुछ ऐसी ही प्रजातिया हैं जिनके अतरिक्त हजारों कीड़े भकोडों भी इस पेशिन में निवास करते हैं मास खाने वाले पिराण्या मत्स समेत मचलियों की बिभिन प्रजाति भी अमिजौन नती में पाई जाती हैं इस प्रगार जीवों की बिभिता की द्रश्टि से यह वेजिन असाधार अन्रोप से सम्प्रद्ध हैं क्या आप जाते हैं ब्रोमी लाइट एक बिसेश प्रगार का पौधा है जो अपने पत्तियों में जल को संचित रखता है मेढ़क जैसे प्राणी इन जल के बौकेट का उपयोग अंडा देने के लिए करते हैं वर्सावन के निवासी यहां के लोग छोटे से छेत में वन के कुछ ब्रच्छों को काट कर अपने भोजन के लिए फसल उगाते हैं यहां के पुरुष सिकार करते हैं तथा नदी में मशली पकड़ते हैं जबकि महलाएं फसल पर ध्यान देती हैं वे मुख तहा कि प्योका, अनानास एवं सकरगंद उगाते हैं क्योंकि मशली या सिकार मिलना अनिश्चित होता है ऐसे में महलाएं अपनी उगाई साग सब्चियों से अपने परिवार का भरण पोशन करती हैं वे कारतिन एवं दहन क्रिशिपद्धती का प्रियोग करती ह इनका मुख आहार मिन योग है जिसे कसावा भी कहते हैं तथा यह आलू की तरह जमीन के अंदर पैदा होता है ये चीटियों की रानी एवं अंड़कोस भी खाते हैं कॉफी, मक्का एवं कोक जैसे नगदी फसल भी यहां उगाए चाती हैं वर्सवन अतिधिक मात्रा में घ चत्ते के आगार वाले चपर के घरों में रहते हैं जबकि कुछ लोग मलों का कह जाने वाले अपार्टमेंट जैसे घरों में रहते हैं जिनकी छत तीप ढ़ाल वाली होती है अमेजॉन वेशिन में लोगों का जीवन धीरे धीरे बदल रहा है पुराने समय में बाहर से अंदर पहुचने के लिए नदी मार्ग की एक मात रुपाय था 1970 में ट्रांस अमेजॉन महामार्ग बनाने से बर्सा बनके सभी भागों तक पहुचना संभव हो गया अनेग स्थानों पर बहुचने के लिए हवाय जहाज तथा हेलिकॉप्टर कोपियों किया जाता है इस प्रक्रिया के फरणाम सरूब वहां की मूल आवादी को उस छेत से बाहर निकाल कर ने छेत में वसाना पड़ा जहां वे फौरानिक तरीके से खेती करते हैं कि आप जानते हैं कारदन एबम दहन की पद्धती में किसान पहले प्रच्छों एबम छाडियों को खाट कर भूमी साब करते हैं फिर इनको जलाया जाता है जिसचे पोशतत मिट्टी में मिल जाती है इस साब भूमी पर कुछ वरसों तक फसल पैदा की जाती है जमीन की इस तुकडे के बार-बार फ्र्योक से मिट्टी भी बोसक तत्यों का आभाघ हो जाता है इसलिए इस तुकडे को छोड़ दिया जाता है इसके बाद फसल उगाने के लिए किसे दूसरे स्थान को साब किया जाता है इस बीच पुराने खेट में छोटे छोटे ब्रच उगाते हैं इस बगार मिट्टी पुना उपजाओ बन जाती है तब लोग इस भूमी के टुकड़े को पुना जोट जाते हैं विकात सीगत विध्यों के कारण जयविक विधिता वाले वर्सवन धीरे धीरे नाश्टों हो रहे हैं ऐसा नुबान है कि प्रतिवर्स अमेजान वेजिन की वर्सवन का बड़ा भाग लुट्थ होता जा रहा है आप देख सकते हैं कि वर्सवनों की लुट्थ होने की जाती है 5 प्रह्मजुत्र वेशिन में जीवलन गंगा थथा प्रह्मपुत्र के सायक नदिया मिलगर भारतियों प्हादीप में गंगा प्रह्मजुत्र वेशिन ska tipo colony essay में धर्शायागया घ्या कि कोशी जैसी गंगा की सहायक नदिया एबं प्रम्पुत्र की सहायक नदिया इसमें अपवाहित होती हैं एटलस के जाहिता से प्रम्पुत्र की कुछ सहायक नदियों के नाम ढोड़िये गंगा एवं प्रमपुत्र के मैदान परवत एवं हिमालय के गिरिपात तथा सुन्दरवन टेलटा इस वेशिन की मुख विस्यष्टा है आपको स्केन पे भारत का एक मैप दिख रहा होगा जो गंगा एवं प्रमपुत्र वेशिन को दरसाता है स्केन को पॉज करके आप इसे जरूर देखिए मैदानी छेत्र में अनेक चाप जिल पाए जाती है यहां के जलवाई यह मुखता मानसूनी है मानसून में मद्ध जून से मद्ध सितंबर के पीच वर्सा होती है प्रिप्रित में कर्मी एवं सेत्रुत में ठंडी होती है भारत का मान चेत्र देखिए उन राज्यों के नाम बताईए जहां गंगा प्रमपुत्र बेसिन इस्थित है बेसिन छेत्र में विभिन प्रकार की इस्तलाक्रती जनसंख्या के पित्रर में पार्रावरण की प्रमुख भूमिका होती है देब्रधाल वाली परवती छेत्र वसने के लिए प्रतिकूल है अताहा गंगा प्रमपुत्र बेसिन के परवती छेत्र में कम लोग रहते हैं मानो प्रवास के लिए मैदानी छेत सबसे उपयुक्त है अताहा यहां जनसंख्या घनत्व अधिक है यहां के मिट्टी उपजाओ है जिन इस्थानों पर फसल उगाने के लिए समतल भूमी उपलब्द है वहां के लोगों का मुख्य परपसाय क्रसी है धान यहां के मुख्य जो चित्र आर्द समलोलों में तरसाई गई है सब्दावली जनसंख्या घनत्व का अर्थ है एक वर्ग किलोमीटर छेत में रहने वाले लोगों की संख्या उताहरण के लिए उत्त्राखन का जनसंख्या घनत्व एक सो नवाजी है जबकि पश्चिम बंगाल का एक हजार उ 1102 जिन स्थानों पर फसल उगाने के लिए समतल भूमी उपलब्ज है वहां की लोगों का मुख वेवसाय क्रसी है धान यहां की मुख वसल है चुकि धान की खेती के लिए पर्याप्ट चल्की अवशक्ता होती है यह उसी छेत्र में उगाया जा सकता है जहां आजदिक बार गन्या एबम जूट जैसे नगदी फसले भी उगाय जाती है मैदान के कुछ छेतर में केले के बागवी देखे जाते हैं वश्चिंबंगौल एबम असम में चाय के वगान मिलते हैं जो चित्र 8.9-10 में दरसाय गए हैं बिहार एबम असम के कुछ भागों में सिल्क के अधन कर सिल्क का उत्पादन किया जाता है मंद ढाल वाले परवतों एबम पहाडियों पर वेधिकाव में फसले उगाय जाती हैं विभिन वु आकृतियों के नुसार बनस्पति में भी भिन्नता पाई जाती है गंगा ब्रह्मपुत्र के मैदान में सकवांत साखू एबम पीपल के साथ उचन कड़ बंधी बंड़ पादी पीण भी पाय जाते हैं ब्रह्मपुत्र के मैदानी छेत्र में घनी वांस की घनी जुर्मुट पाय जाते हैं डेल्टा छेत्र मैक्रो बन में खिरा है उत्राकर्ण सिक्किम एबम और नालचर पदेश के ठंडी चलवाई एबम त्री पिठाल वाले भागों में चीड देवदार एबम पर जैसे संक्वधारी बन पाया जाते हैं वेस्चिन में विवित प्रकार के वन्नेशीव पाया जाते हैं जिन में हाधी वाग हीरण एबम बंदर आदिस समान दरूप से पाया जाने वाले चीव हैं एक सिंग ĩंगाला गेंड्या ब्रह्मपूद के मैदान में पाया जाता है जित आर्द सम्लोग करा में इसको दरशाया गया हैं बंढर ऑंगाल टैगर कि आप जानते हैं वेदिकाओं का देर्माण खाडी धलानों उपर समतल सतह बनाकर घ्रशी करने के लिए होता है ढाल को इसलिए हटाया जाता है कि जल का प्रवाहत्ति प्रवना हो सके कि आप जानते हैं गंगा एवं ब्रहंगुत नदी के अलवर्ण जल में एक प्रकार के डाल्फिन पाय जाते हैं जिसे इस्थानी भासा में शुसुक अतवा अंधी डाल्फिन कहते हैं सुसिकुक फश्तिति से जल की सुधता का पता चलता है रासायन की अत्तधिक मात्रा फाले गयस उपचारित और धोग की एवं सहरी गंदगी इन प्रजातियों को नश्ट कर रहे हैं क्या आप चानते हैं सर्वहों में सुच्चता कवरिज प्राम्त खड़ने और सुच्चता पर ध्यान केंदित करने के प्रयासों में तेजी लाने के लिए भारत के प्रधान मंत्री ने 2 अक्टूबर 24 को सुच्च भारत मिशन का सुभारा में किया है जील जीविका का साधन एक केस अत्यान यानी एक केस इस्ट्री है चलिए इसे बढ़ते हैं विनोध एक मचुहारा है जो बिहार के मतवाली मौन काउमें रहता है आज वह एक पसंद व्यक्ति है मचलियों की विभिन प्रजातियों को पालने के लिए उसने अपने साथी मचुहारू रविंद्र, किशोर, राजीब तथा अन्र के साथ मौन या चाप जील को साप किया जील में उगने वाले स्थाने खर्पतवार, वैली नेरियार और हैट्रिला मचलियों का भोजन बनाते हैं जील के आसपास के भोव में उपजाओ है वह इस जमीन पर धान, मक्का एवं दलहन जैसी फसल बोता है खेद की चुताई के लिए वहेंसे का उपयोग किया जाता है, वहां के लोग बहुत संतुष्ट है नदी में पकड़ने, खाने वाब बेशने के लिए काभी मचलिया हैं, जिन्हें पकड़कर वे पास के सहर में बेशते हैं यह समुदायक प्राकरती के साथ सम्रस्ता बना कर रहता है, जब तक पास के सहरों का प्रदोशन इस छील तक नहीं पहुंचता, तब तक मतस्पालन को कोई खत्रा नहीं है गंगा प्रहंपुत के मैदान में कई बड़े सहर एवं कस्वे इस्थित हैं, इलाहावाद, कानपूर, बानारासी, लखनव, पटना एवं कोलकत्ता जैसे 10 लाग से अधिकावादी वाले सहर गंगा नदी के तटपर इस्थित हैं, जिन्हें आप चित्र 8.13 में दीख सकते हैं, इन सहरों तथा यहां इस्थित उद्धोगों का कंदा पानी पहकर नदी में ही जाता है, जैसे नदी प्रतुशित होती है, क्या आप जानते हैं, गंगा नदी के सरच्छन के लिए नमामी गंगी कारिक्रम सुरू किया गया है, बेसिन में यातायाद का सुविक्सित त द्वारा एक स्थान से दूसरे स्थान तक जाते हैं, नदी के तर्टे छेत्र में चलमार्क यातायाद का प्रभावसाली माध्या में, कूलकत्ता हुखली नदी पर इस्थित एक महत्पूर्ण पंतन है, मैदानी छेत्र में कई बड़े हवाई पंतन भी इस्थित हैं, पार पर नव का इमाम बाड़ा, असम का काजी रगगा, एब मानस वन्य प्राणी अभ्यवन तथा अवनाचा प्रदेश की विसिष्ट जनजादी स्थान स्थान स्कृति जैसे कई दर्शनिक स्थल हैं, आप इने चित्र आट दसमलो चार में देख सकते हैं, इसके साथ ही हमारे आप सुनिये और हमें सपोर्ट करें, शुक्रिया